दोस्तों स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। ट्रेस इन्वेस्टर हम लोग जिस Company के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, अच्छा मैं एक चीज़ आपके साथ क्लियर करना चाहता हूँ। सभी लोग इसको ट्रेंस ट्रेंस बोलते हैं, मैं ट्रेडर्स बोलता हूँ, ट्रेडर्स एंड इन्वेस्टर, ठीक है। तो बहुत लोगों को सुनाई ये पता नहीं क्यों ट्रेंस देता है। मेरे को ये नोटिस कराना जरूरी था क्योंकि बहुत सारी वीडियो में ट्रेडर्स को लोग ट्रेंस समझ रहे थे। ऐसा नहीं है ट्रेडर्स, मैं ट्रेडर्स बोलता हूँ, ट्रेंस नहीं बोलता हूँ। चलिए मैं इसकी जगह अब इन्वेस्टर का वर्ड यूज़ करूंगा, वो ज़्यादा बेटर भी है। तो दोस्तों अभी हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं Urja Global Ltd के लिमिटेड को, क्योंकि इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे आ गए हैं ट्रेस। तो कैसे आए हैं नतीजे उसी को हम लोग मुख्य रूप से इस वीडियो में समझेंगे, उसके ऊपर बात करेंगे, आगे की कंडीशंस को जानेंगे। देखिए नंबर आने से पहले ही Company ने बहुत ज़्यादा अच्छी रैली हम लोगों को दिखाया है, तो उसका भी समझेंगे कि कैसी अभी नतीजे हैं, क्या कैसी कंडीशंस रहने वाली है, आने वाले तीन महीने की target क्या हो सकते हैं, कहाँ पे बाई करें, सारी चीज़ें आप समझ पाएंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि आपका कोई पॉइंट मिस ना हो, क्योंकि इसमें हम लोग क्वार्टरली अर्ली रिजल्ट्स डिस्कस कर रहे हैं। तो चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखिए, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। और ट्रेस इस महीने में इन्वेस्टर सॉरी इन्वेस्टर इस महीने में अभी भी नतीजे आएंगे और फरवरी के मंथ में भी नतीजे आने हैं और मार्च टेन तक नतीजे आने ही आने हैं। तो अभी बहुत सारी कंपनियों के नतीजे आने वाले हैं और बहुत से के आ रहे हैं, तो उन पे हम लोग आपको फटाफट अपडेट करते रहेंगे। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग पोस्ट करते रहते हैं जो अलग-अलग वेबसाइटों से मिलता है, तो उसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और समझते हैं कैसे नतीजे आए हैं। तो ऊर्जा ग्लोब जो है ट्रेस इन्वेस्टर, वो आपको दिखेगा कि थर्टी थ्री रुपीज़ फोर्टी पैसे के अराउंड trade कर रहा है। इलेक्ट्रिक यूटिलिटीज़ में आ जाती है Company. यस्टरडे मेंशन कर रखा है पर आज सुबह सुबह आया है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव की है, nineteen point four one nine की जो है बिलियन की मार्केट कैपिटल इसकी आ जाती है। Price earning ratio trace investor बहुत ज़्यादा ऊपर हो रखा था, तो इसी की वजह से हम लोगों को इसमें दिख रहा था कि जो परफॉर्मेंस है काफ़ी हाई थी। अभी देखिए ये हम लोगों को दिखेगा इन्वेस्टर की एट रुपीज़ ट्वेंटी पैसे से लेके Company thirty three rupees forty पैसे तक गई थी, तो ये काफ़ी बड़ी जंप थी और अभी भी ये कंटिन्यू बना ही हुआ है। कुछ इसमें अभी ऐसा प्रॉफिट बुकिंग का देखने को नहीं मिला है। अभी तो नतीजे भी आ गए हैं, तो नतीजे के बाद होता है कि प्रॉफिट बुकिंग आए, तो हम लोगों को उस चीज़ का ध्यान रखना है। अब चलिए इसका हम लोग फटाफट जिसके लिए हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं उसको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके फाइनेंशियल से ही स्टार्ट करते हैं, मार्केट कैपिटल से ही स्टार्ट करते हैं। तो मार्केट कैपिटल 1694 करोड़ की है।
बुक वैल्यू जो है ट्रेस इन्वेस्टर इसमें 2.93 की है, तो बुक वैल्यू से अब तो शेयर काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो गया है। और परफॉर्मेंस की बात करें ट्रेस तो इन्वेस्टर पिछले 12 महीने में जो है ये आपको दिखेगा यहाँ पे 27.1% प्रॉफिट ग्रोथ हुई है। सेल ग्रोथ जो है वो 5.49% की ही रही है। तो सेल में भले ही गिरावट रही है पर Company ने अच्छा प्रॉफिट बनाया है यहाँ पे। क्यू ऑन क्यू बेसिस पे देखा जाए तो 40.9% का ग्रोथ है सितंबर से दिसंबर वाले नतीजे में। अभी हम लोग चेक करेंगे कि, कि आ, कितना बेटर नंबर आया है लास्ट टाइम से। यहाँ पे तो परसेंटेज से भी आप लोगों को पता लग जाएगा कि इतना मार्जिन से डिफरेंस है, पर अभी हम लोग चेक करेंगे कि लास्ट ईयर से भी कितना बेटर है। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो थर्टी टू पॉइंट परसेंट की, थर्टी टू परसेंट की आ जाती है। ऑल टाइम हाई शेयर का प्राइस थर्टी फोर रुपीज़ एट्टी पैसे गया था और ऑलरेडी वहाँ के अराउंड पहुँचने वाला है वापस से। आर ओ ई की बात करें तो वन पॉइंट वन परसेंट का है, मतलब बहुत नॉर्मल सा दिखेगा, बेसिक सा एकदम। रिटर्न ऑन एसेट जो है 0.34% का है। Company की फेस वैल्यू 1 आ जाती है। चलिए फटाफट हम लोग इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स को समझते हैं। इसके प्रो कॉन्स में देखेंगे ट्रेस की डेप्ट कम हुआ है, पर अभी भी Company में काफ़ी सारे कॉन्स हैं, डेप्टर डेज बहुत हाई हैं, तो Company अभी समस्याओं में ही है। ऐसा नहीं है कि एकदम बेटर जगह पे पहुंच गई है, अभी भी दिक्कतों में है। पर हाँ, जो Company है वो काफ़ी अच्छे फ्यूचर स्टिक जो चीज़ें हैं उन पे वर्क कर रही है, तो वो काफ़ी बेटर है। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ ट्रेस, क्योंकि देखिए इसके में आ जाता है ग्रिड कनेक्शन सोलर पावर वाला, और उसको मेंटेनेंस का काम करती है, सप्लाई करती है, तो वो चीज़ें जो हैं वो फ्यूचर को देखते हुए काफ़ी अच्छा टाइप का बिजनेस है इस Company का, तो वो एक बेटर फील्ड आ जाती है। बट अभी भी Company जूझ रही है, धीरे धीरे ग्रोथ होता है ट्रेस हर किसी Company में इन्वेस्टर, तो वही चीज़ इसमें भी नज़र आ रही है। अब इसके हम क्वार्टरली रिजल्ट्स पे बात करते हैं तो आपको दिखेगा दिसंबर पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो जस्ट अभी आए हैं, फिर लास्ट क्वार्टर डिस्कस करेंगे और लास्ट ईयर का डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले सेल्स की बात करते हैं तो आपको दिखेगा कि सेल के जो नंबर थे लास्ट ईयर अच्छे थे, इस बार थोड़ा सेल में गिरावट है, पर ऑलमोस्ट ये इन्वेस्टर जितनी ये Company सेल की है हमेशा का आप देखेंगे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक्सपेंसेस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो निवेशकों इस चीज़ का हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए कि जो इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट से मार्जिन आता है वो बहुत ही बहुत कम आता है। आपको दिखेगा Company यहाँ पे 47, 51 करोड़ ऐसे सेल कर रही है, ठीक है, 11 करोड़ का भी किया है, बट जो इसमें आपको दिखेगा एक्सपेंसेस जो हैं, खर्चे जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो Company का जो ऑपरेटिंग से प्रॉफिट का मार्जिन है वो काफ़ी कम आ जाता है सेल करने के बाद। तो यहाँ पे लास्ट ईयर जो हुआ था वो बस 10 लाख का प्रॉफिट हुआ था, यहाँ पे जो ऑपरेटिंग से प्रॉफिट हुआ है वो 58 लाख का प्रॉफिट हुआ है।
और नेट प्रॉफिट में आते हुए 51 लाख का प्रॉफिट दिसंबर लास्ट ईयर हुआ था और इस बार का जो है वो 31 लाख के अराउंड का हुआ है। तो ट्रेस यहाँ पे इन्वेस्टर आपको एक चीज़ देखनी पड़ेगी कि हम लोगों को जो नेट प्रॉफिट में है वहाँ पे आपको दिसंबर वाला जो लास्ट ईयर का था वो डाटा अच्छा हो जाएगा, बट जो इस बार का जो परफॉर्मेंस रही है वहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में Company ने अच्छा किया है। तो ओवरऑल अगर इस तरीके से देखा जाए तो जो Company के मेन बिजनेस के बाद प्रॉफिट आता है उसके बाद तो इंटरेस्ट डेप्रिसिएशन और ये सब कटने पिटने के बाद तो अलग हो जाती है वैल्यू। तो नेट प्रॉफिट जो है यहाँ पे 31 लाख की ही आई है, पर जो दिसंबर इस बार का नतीजा था वहाँ पे 58 लाख का ऑपरेटिंग से प्रॉफिट हुआ। लास्ट क्वार्टर से भी करें ट्रेस तो वहाँ से क्लियरली इन्वेस्टर बहुत बेहतर है। अब क्योंकि ट्रेडर्स मैं बार बार बोलता रहता हूँ तो वो अब बैठा हुआ है, वो धीरे धीरे सुधरेगा। तो इस वीडियो में आपको लग रहा होगा कि ये बार बार ट्रेडर्स इन्वेस्टर ट्रेडर्स इन्वेस्टर चल रहा है, इस चीज़ को करिए, मैं भी प्रैक्टिस में लाऊंगा, धीरे धीरे ये इन्वेस्टर पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिखेगा इन्वेस्टर की जो नेट प्रॉफिट है वो 22 लाख का हुआ था, तो उससे बेटर है इस बार का। तो क्लियरली इन्वेस्टर जो इस बार के नतीजे आए हैं Company के वो बेटर हैं। लास्ट ईयर से नेट प्रॉफिट में Company थोड़ा डाउन है, बट आपको दिखेगा ऑपरेटिंग से प्रॉफिट अच्छा हुआ है। तो लास्ट क्वार्टर से तो अच्छा परफॉर्म किया है, पर लास्ट ईयर से थोड़ा ख़राब परफॉर्मेंस रही है, क्योंकि वहाँ पे आपको दिखेगा नंबर इसके थोड़े गिरे हैं। बट इस चीज़ को हम अगर ना देखें ट्रेस तो ओवरऑल इसी ईयर के बेसिस पे बात करें तो इस ईयर के जो तीन क्वार्टर हैं जून से लेके, वहाँ पे आपको दिखेगा कि जो पहला क्वार्टर था वहाँ पे अच्छा प्रॉफिट था, वहाँ पे Company फोर्टी फाइव लाख का प्रॉफिट हुआ था, तो उससे थोड़ा कम है। इस हिसाब की इसकी परफॉर्मेंस रही है। और ये trading का बिजनेस, इसमें इस Company को जो मार्जिन है वो काफ़ी कम आ रहा है। और भी आपको यहाँ पे कंपनियाँ दिख जाएंगी, हम लोगों ने उनको भी बहुत बार डिस्कस कर रखा है। अब इसके चार्ट पे बात कर लेते हैं, क्योंकि हमने फाइनेंशियल्स को डिस्कस कर लिया है। तो चार्ट पे ट्रेडर्स मैंने आपको इन्वेस्टर आपको मैंने तीन टारगेट दिए थे, सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे का, चौबीस रुपये पंचानवे पैसे का, उनतीस रुपये पैंतालीस पैसे का, तीनों टारगेट हिट हुए। और अभी भी देखिए शेयर अब ग्रोथ पे ग्रोथ किए जा रहा है और अब तो नतीजे भी आ गए हैं। तो अब हम लोगों को देखिए अगर इस चीज़ को ये कंटिन्यू रखता है Company तो हम लोगों को ये जो नेक्स्ट टारगेट है वो अराउंड हम लोगों को थर्टी सेवन रुपीज़ ट्वेंटी पैसे के अराउंड तक का दिखता है। तो हम लोग इसको भी ध्यान में रखेंगे। नतीजे अच्छे आए हैं, पर अभी इसमें क्योंकि ऑलरेडी Company ने बहुत बहुत ज़्यादा रिटर्न नौ रुपये से थर्टी थ्री रुपीज़ तक गई है ट्रेस, तो इन्वेस्टर आपको दिख जाएगा कि बहुत ज़्यादा रिटर्न हो जाता है। हंड्रेड परसेंट तो कब का ही पार कर दिया था और हंड्रेड परसेंट अब टू हंड्रेड परसेंट भी पार कर दिया है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत बड़ी रैली है और प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस बनेंगे इसमें, तो उस चीज़ का हम लोगों को ध्यान रखना है। अगर आपको डिप में मिलता है तो आप इसको खरीदने के लिए जा सकते हैं। पच्चीस रुपये अभी नज़र आते हैं, पर अगर ये प्रॉफिट बुकिंग ज़्यादा आनी शुरू हो गई तो और भी नीचे जा सकता है, जो कि सत्रह रुपये पंचानवे पैसे पे दिख रहा है। तो हाई रुपये पे मैं नहीं बोलूँगा खरीदिए, भले ही नंबर बेटर आए हैं पर Company अभी भी इतनी ज़्यादा मजबूत नहीं है कि आप लोगों को अभी, क्योंकि इतनी ऑलमोस्ट बड़ी रैली दिखा दिया है तो इतनी मजबूत अभी नहीं है कि आपको तुरंत ही इसी से आपने करंट वैल्यू पे बाय किया और आपको ट्वेंटी और फिफ्टी प्लस रिटर्न मिल जाए, वो थोड़ा रिस्की नज़र आता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप एक अच्छी जगह पे जाएं खरीदने के लिए, जो कि सत्तर रुपये के अराउंड, अठारह रुपये के अराउंड दिखाई देता है। बाकी जो पहले से फॉलो अप करके चल रहे हैं मेरे को और Company में बन के चल रहे हैं, वो target thirty eight rupees twenty पैसे का लेके चल सकते हैं। उसके बाद भी नेक्स्ट target मिलता रहेगा, पर हाँ इसमें प्रॉफिट बुकिंग आने पे ही खरीदना ज़्यादा बेटर रहेगा, तब आप एक अच्छे रेंज में खरीद पाएंगे। यही टोटल अपडेट था Urja Global Ltd को लेके। Thanks for watching this video. और मैं अपनी इस चीज़ को सुधारूंगा कि ट्रेडर्स की जगह मैं इन्वेस्टर बोलूँ।